पहलो स्ट्रेंग आज का हमारा टॉपिक है नेचरल डिजास्टिर यानि की प्रैकृतिक आपदा क्या है आईए हम जाने इन प्रैकृतिक आपदाउं को कुछ बिस्तार कूँ प्रैकृतिक आपदा प्रित्वी की प्रैकृतिक परिक्रियाओं के परिणाम स्वरूप एक प्रतिकृतिक और प्रमुग घटना है जैसे उधारन के रूप में बाड, तुफान, बवंडर, जौलम की प्रिस्पोर्ट, भुकम, सुनामी और अन्य भूगरविये परिक्रिया हैं अगर हम इसके प्रभाव और कारण को जाने तो हमें यह जानना होगा कि इसके क्या कारण और प्रभाव हैं प्राकृतिक आप्दाएं बिभिन प्राकृतिक परिक्रियाओं के परिनाम स्वरूप अपरिवर्थनिये घटनाएं होती हैं प्राकृतिक खत्रों से स्वरूप की जो प्राकृतिक घटनाएं उती हैं उनका हमारे जीवन और संपती के नास का वह कारण बनता है आए हम जाने टाइट्स ऑफ डिजास्टर यानि के प्राकृतिक आप्दा के कौन-कौन से परिकार हैं नमबर वन भूबहुतिक आप्दा इसके एक्जाम्पल है अर्थक्वेक लेंड्स्लाइट सुनामी और पॉलकेरिक एक्टिविटी नमबर टू यानि की जल विद्यार आपदा जैसे हाइड्रो लॉजिकल डिजास्टर का नाम दिया गया है इसमें फ्लोड्स इसके एक्जाम्पल है नमबर टू में जलवायू संबंदी आपदा या आपदा एक्स्ट्रीम पेंप्रेचर ग्राउट और वाइल्ड फायर से संबंद रखता है इसके बाद नमबर फोर पे नजर रखे या नजर डाले तो हमें यह एक मौसम संबंदी आपदा भी हमारे शामने सबसे बड़ा एक्जाम्पल लेकर आता है इसमें हम देखते हैं साइक्लों यानि की चक्रवाद और इसके परिनाम से रूप स्ट्रोम वेव यानि की काफी तेज बारिश के साथ आंधी चलती हुए हमें दिशाए देती हुए नबर फाइप में बैलोजिकल डिजास्टर आता है जिसे हम जैविक आपदा का नाम देते हैं इसमें डिजीजेज और कुछ महमार्या सामिल होती इसके अंतरकत आज हम लोग यह जाने की बैलोजिकल डिजास्टर में जो एनिमल द्वारा जैसे प्लेट एक एपैडेमिक बिमारी है इस बिमारी को हम जैविक आपदा यानि की बैलोजिकल डिजास्टर के रूप में जानते तो आज हमने पढ़ा बैलोजिकल डिजास्टर और अन्य प्राकृतिक आपदा इससे कहां और किस तरीके से जाना या एक महत्पुन बात जो हम यह जान लेनी चाहिए कि प्राकृतिक आपदाओं को हम अलग तरीके से अलग अलग विस्तार पूबग हम जाने कि यह प्राकृतिक आपदा हैं हमारी जीवन को किस तरह से प्रभावित करती हैं थैंक यू